का नाम है दूदनात करुजे सर कौन सी ग्राम पंचाइज ग्राम सबस्ट चंधा सर विकास का मामिला है सर की यह रोड जब योगी जी हमारे कहते हैं गड्धा मुक्त और इस रोड को आज करीब पची तीस साल से मैं देख रहा हूं जबसे मेरा जर्म करा में यह रोड आज त होती है हमारे बच्चे और इस रोड पे पैदल क्या चलते हैं तो फिसल जाते हैं तो मोटर साइकल से कैसे निकल पड़ेंगे हम लोग जो की मोटर साइकल से सरब से हम कोई निकली नहीं सकता है इतना बुरा हाल है इस रास्तों का इसलिए हम मोखमंत्री के पास कंप्लेंड किये 19-2024 को 19-2024 को मोखमंत्री के पास कंप्लेंड किया वहां पर उन्होंने यह कहा कि सचवाले के पास भेज दिया गया है लेकिन इस पर प्रसासन अब तक कोई ध्यान नहीं दिया है हमारी मांग यह है कि यह रोड बने मादर 500 मीटर की दूरी हमने उसमें कंप्लेंड में लिखा है मोखमंत्री के पास कि परधान से नहीं मिले परधान से गाउवाले कहें हम भी कहें परधान से बस परधान यह कहते बस बनवा देंगे चुनाओ के बाद बनवा देंगे जब जब भी वो यही मुद्दा खड़ा की है यहां पर जब भी चुनाओ आएगा ओट मां तो परधान से आप लोग बताएं नहीं परधान जी कह रहे हैं हो जाएगा तो अभी तक बना नहीं क्या मामला है आप लोग परदर्फन कर रहे थे हमारा लोग का यहीं परदर्फन करना है अनुमार की यह रोड बन जाए करिशा भी करके और हमारे गाउं वाले को आधा से गाउं वाले जादा यहीं रास्ते से जाते हैं और सब लोग को बारिज में बहुत अगलीफ होती है इसलिए हम लोग सरकार से मांग कर रहे हैं कि यह रोड कम से कम कुछ नहीं तो इंटरलाकिंग हो जाए या खरंजा लग जाए कुछ भी हो जाए और हमारे गाउं में जो भी नाली भी है बनी हुए वो भी सब जाम पड़ी हुई है उसका भी कोई सुनवाई नहीं हो रहा है परदान जी से हम लोग कई बार बोल चुके हैं लेकिन परदान जी बोलते हैं पुष्ट बाने पूर